सीधा सवाल Shivanand Tiwari जी से करते हैं, जो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, वरिष्ठ नेता हैं। ये बताइए कि ये शब्द बिहार के शिक्षा मंत्री जो RJD कोटे से हैं चंद्रशेखर जी, कि रामचरितमानस नफरत का ग्रंथ है, ये सुनकर आपको क्या लगा?
देखिए, हमने कहा था, चंद्रशेखर जी को हमने कहा कि भाई इस जो दीक्षांत समारोह में आप भाषण कर रहे हैं वहां आपको इस इशू पर बोलने की जरूरत क्या थी, क्यों आपने इस तरह का भाषण किया? और सबसे बड़ी बात है कि जो वैचारिक धरातल है राष्ट्रीय जनता दल का, लालू यादव के पार्टी का, या वो कहिए तो Nitish Kumar के पार्टी का भी, दोनों का वैचारिक धरातल जो है एक है। और वो वैचारिक धरातल जो है गांधी, लोहिया, जयप्रकाश का है। और राम के बारे में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो या महात्मा गांधी हो, उन लोगों ने क्या कहा है? डॉक्टर लोहिया ने रामचरितमानस के बारे में क्या कहा है? उन्होंने कहा कि देखिए, रामचरितमानस में वो कूड़ा करकट भी है और हीरा मोती भी है, इसलिए हमेशा सावधान रहना चाहिए कि कूड़ा करकट बहारने के चक्कर में हम हीरा मोती मत बहार दें और हीरा मोती खाने के चक्कर में हम कूड़ा करकट मत खा लें। और राम उनके सबसे प्रिय थे। रामायण मेला जो है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया लगाते थे और बहुत लोगों को जानकारी नहीं होगी कि मकबूल फिदा हुसैन जैसे पेंटर को उन्होंने प्रेरित किया कि राम कथा पर चित्र बनाइए। उन्होंने कहा कि तुम जो ये बड़े बड़े लोगों का ड्राइंग रूम में टांगने वाला चित्र बनाते हो, कभी तुमने गांव के लोगों के लिए कुछ किया है? गांव के लोगों के जीवन में राम का क्या महत्व है, इसको कभी तुमने समझा है? और मकबूल फिदा हुसैन ने दो सौ ढाई सौ जो है बड़ा होर्डिंग बनाया। बद्री विशाल पित्ती जी हैदराबाद में जो माने लोहिया की जितनी किताबें हैं उसमें मकबूल फिदा हुसैन का कवर पेज पर माने पेंटिंग है, कहीं रेखा चित्र है, वो रखा हुआ है। तो वहां उसके बारे में आप कह रहे हैं कि घृणा और नफरत फैलाने वाली बात है। इसका मतलब है कि आपका जो वैचारिक धरातल है उसको आप त्याग देना चाहते हैं। ये आप कैसे कर सकते हैं? ये कैसे अधिकार आपको मिल गया?
लेकिन आप लोहिया की बात कर रहे हैं, आप इतने बड़े नेताओं की बात कर जिन्हें आप आदर्श मानते हैं, तो जगदानंद जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो कह रहे हैं कि पार्टी उनके साथ है, उनके पीठ पर ऐसे हाथ रख करके।
ये गलत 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 बात है। Jagdanand Singh जो कह रहे हैं कि पार्टी उनके साथ है, वो गलत बात है। कैसे फैसला हुआ कि पार्टी उनके साथ है? अब हम ही पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। लालू यादव के बाद जो है उपाध्यक्ष के रूप में राबड़ी देवी है, तीसरा नाम मेरा ही है, दूसरा ही नाम मेरा भी है। तो हम कह रहे हैं कोई इस तरह का फैसला नहीं हुआ और इस तरह का फैसला लेने का अधिकार जो है Jagdanand Singh को नहीं है। और Jagdanand Singh जो है पार्टी के नाम पर इस तरह की बात कैसे कर सकते हैं भाई? पार्टी का भला चाहते हैं या पार्टी का बुरा चाहते हैं? और हमको लगता है कि Jagdanand Singh जी ने जो किया है उससे पार्टी को नुकसान पहुंचा है। और इस हमने तेजस्वी को कहा है कि आप जैसे तेजस्वी आते हैं लौट करके दिल्ली से तो पार्टी की मीटिंग बुलाइए।
जिस मीटिंग, जिस जिस बैठक के बारे में कह रहे हैं कि पूरी पार्टी आपके साथ है, चंद्रशेखर को कह रहे हैं, तो क्या माने Tejashwi Yadav से सहमति उन्होंने लिया था कि हाँ भाई वो भी जो है माने समर्थन कर रहे हैं चंद्रशेखर के उस बयान का। तो पूछा गया जब दिल्ली जा रहे थे, पत्रकारों ने पूछा एयरपोर्ट पर तेजस्वी से, तेजस्वी ने तो कोई जवाब नहीं दिया कि हम उसका समर्थन करते हैं, विरोध भी नहीं किया, लेकिन समर्थन करने का तो नहीं दिया।
तो एक तरफ तो सुधाकर जो जगदानंद के बेटे हैं, वो जिस तरह के शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं मुख्यमंत्री Nitish Kumar के लिए, तो आपको लग रहा है कि ऐसे में उनका भी उनको समर्थन है?
अब देखिए, कहीं ऐसा तो नहीं, अब आप जगता भाई से जरा सा बात कीजिए, आप लोग हमारे पुराने साथी हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि बेटे, बेटा को जो है मंत्रिमंडल से बाहर जो निकाला गया उसके, उसका जो टीस है वो इस तरह का बयान में निकल रहा है। क्योंकि बेटा उनका कहता है कि आ, क्या नाम है, शिखंडी है, कहता है बेशरम है, और तीन चार दिन के बाद, तीन चार दिन तक जगता भाई मौन रहे। जो अनुशासन के बारे में बहुत उनका नाम है, शोहरत है, वो डंडा से अनुशासन चलाते हैं पार्टी के दफ्तर में, पार्टी का जो कैंपस है उस कैंपस में, कैंपस के बाहर वो कभी मीटिंग नहीं की है पार्टी का, वो भी एक रिकॉर्ड होगा। और अनुशासन की बात करते हैं, उनका बेटा जिस तरह से भाषण किया है वो क्या अनुशासन के दायरे में आता है? और तीन चार दिन तक आप चुप रहे, उसके बाद आपने कहा कि इस तरह की बात को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता है।
तो आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं RJD के अंदर में चंद्रशेखर के इस बयान से और उसको समर्थन से लेकर के काफी नुकसान हो रहा है और किसको फायदा पहुंचा?
देखिए, चंद्रशेखर ने जो कहा है, हमने कहा ना कि दो बात उन्होंने, लोहिया ने कही है, कूड़ा करकट भी है, हीरा मोती भी है। कूड़ा करकट वाली बात को उन्होंने उठा करके उजागर किया और उनको लगा। देखिए,
JDU कार्रवाई की मांग कर रही है उनके खिलाफ।
अब JDU के इशारे पर तो सारा काम नहीं होता। हमने आपको कहा कि तेजस्वी लौट करके दिल्ली में आते हैं, पार्टी की बैठक होगी, उस बैठक में जो है क्या निर्णय होता है ये हम लोग देखेंगे।
आपने सुना शिवानंद तिवारी जी को बेबाक तरीके से अपनी बात रखते हैं और आज भी उन्होंने साफ कह दिया कि तेजस्वी जब लौटेंगे तब ये तय होगा, यानी कि रामचरितमानस पर महाभारत का अगला हिस्सा एपिसोड अभी बाकी है।